आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, ध्रुव कोशिकाओं का निर्माण किस समय होता है? तो दोस्तों, हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि जो ध्रुव कोशिकाएँ होती है उनका निर्माण कब होता है? तो दोस्तों, ध्रुव कोशिका का निर्माण अंडजनन की क्रिया में होता है या अंडाणु जनन की क्रिया में होता है। और अंडाणु जनन की क्रिया में क्या होता है कि जो प्राइमरी ऊसाइट होता है, क्या होता है? प्राथमिक ऊसाइट होता है। क्या होता है? प्राथमिक ऊसाइट जो होता है उसमें जब विभाजन होता है तो उससे एक द्वितीयक ऊसाइट क्या बनता है? द्वितीयक ऊसाइट और क्या बनता है? एक ध्रुवकाय बनता है। क्या बनता है? ध्रुव काय या ध्रुव कोशिका का निर्माण होता है। और फिर जब द्वितीयक ऊसाइट में विभाजन होता है तो इससे क्या बनता है? इससे एक अंड कोशिका, ठीक है, क्या बनती है? अंड कोशिका और एक ध्रुवकाय बनता है। क्या बनता है? ध्रुवकाय या ध्रुव कोशिका का होता है। ठीक, तो दोस्तों हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें सबसे पहला विकल्प दिया गया है गेमेटोजेनेसिस यानी कि युग्मक जनन। दूसरा होता है स्पर्मेटोजेनेसिस यानी कि शुक्राणु जनन। तीसरा दिया गया है स्पर्मेटिलियोसिस और चौथा और आखिरी विकल्प है ऊजेनेसिस यानी कि अंडजनन। तो दोस्तों अगर हम पहले विकल्प की बात करें यानी कि युग्मक जनन, तो दोस्तों युग्मक जनन की क्रिया में नर युग्मक व मादा युग्मक का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? नर युग्मक और मादा युग्मक का निर्माण होता है। ठीक है, और शुक्राणु जनन की क्रिया में किसका निर्माण होता है? शुक्राणु का निर्माण होता है और इस क्रिया में ध्रुवकाय या ध्रुव कोशिका नहीं बनती है। स्पर्मेटिलियोसिस में भी ध्रुव कोशिका का निर्माण नहीं होता। ठीक है, किसका? ध्रुव कोशिका का निर्माण नहीं होता है क्योंकि यह शुक्राणु से संबंधित है। और चौथा और आखिरी विकल्प है अंडाणु जनन। तो दोस्तों अंड जनन की क्रिया में ध्रुव कोशिका का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? ध्रुव कोशिका यानी कि पोलर बॉडी बनती है। ठीक, तो दोस्तों हमारा प्रश्न है कि ध्रुव कोशिकाओं का निर्माण किस समय होता है? तो दोस्तों हम जानते हैं कि अंडाणु जनन की क्रिया में जब ऊगोनियम से प्राथमिक ऊसाइट बनता है तो उसमें फिर विभाजन के द्वारा एक द्वितीयक ऊसाइट और एक ध्रुवकाय का निर्माण होता है। और जब द्वितीयक ऊसाइट में फिर से विभाजन होता है तो उससे एक अंड कोशिका व ध्रुवकाय का निर्माण होता है। तो दोस्तों अंडाणु जनन की क्रिया में दो ध्रुवीय कोशिकाएं बनती है।
एक अंडाणुजनन की क्रिया में। तो दोस्तों, इस आधार पर हम कह सकते हैं कि उपरोक्त चारों विकल्पों में से जो चौथा विकल्प है, वह हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।